As a minister in the Modi cabinet आप अपने फिजिकल और मेंटल हेल्थ पर कितना ध्यान देते हैं और क्या करते हैं?
देखिए, आज के दिनों में इसकी शब्दावली कहा गया है कि मेंटल हेल्थ अच्छी होनी चाहिए, मेंटल वेलबींग होनी चाहिए। देखो, ये, ये कोई ये निर्विवादित विषय है।
हम्म।
कभी-कभी उसमें से एक धैर्य से जब थोड़ा उल्टा कभी घटना हम देखते हैं, बड़ा सबको कष्ट देता है। इसके लिए जो मैं अगर मैं आज की शिक्षा विभाग में ऐसे कभी कुछ घटना आती है तो मैं अन्य किसी को जिम्मेवारी देने के पहले खुद को जिम्मेवार मानता हूँ। यार ऐसे कैसे हो गया, ऐसे नहीं होनी चाहिए, इसको संभालना पड़ेगा और मैं उसके लिए जिम्मेवार हूँ।
हम्म।
ऐसे एक बोझ मेरे ऊपर आ जाती है।
हम्म।
ये एक सामाजिक विषय है।
जैसे ये आईआईटी के स्टूडेंट्स हो जाए, कोटा स्टूडेंट्स जो हाई प्रेशर में।
वही मैं कह रहा हूँ, वही मैं कह रहा हूँ। देखिए, कई कोई कोई भी एक नन्ही कली जब मुरझ जाता है, कभी बंद हो जाता है, बड़ा कष्ट देता है। ये नहीं होनी चाहिए। इसके लिए जिम्मेवार कौन है, इसकी कोई स्पष्ट उत्तर नहीं है। इसके लिए व्यवस्था कुछ नहीं बनी है कि ऐसा नहीं है। आज देश की सारे शिक्षानुष्ठान में, सारे एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में इस प्रकार की काउंसलिंग की व्यवस्था, इस प्रकार के विषयों में चर्चा हो, खुल के चर्चा हो और दोस्त यारों के बीच में चर्चा हो। आज आईआईटी वगैरह में वन टीचर टेन स्टूडेंट्स के ऊपर है।
हम्म।
इतने नेटवर्क उनकी बन जाए कि वो सबकी रोज में एक दिन खबर तो ले ले, उसके बाद भी घटना होते हैं। ये आज के दिनों में एक मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में जो स्पर्धा की नई पैमाने, नए पैरामीटर्स बने हैं, उनमें से कभी-कभी हम लोग सामूहिक शिकार होते हैं।
हम्म। हम्म।
इंटॉलरेंस, इंडिफरेंस कतई स्वीकार्य नहीं है कोई भी इंस्टीट्यूशन में, किसी के द्वारा, जाने में अनजाने में।
हम्म।
उसके लिए सेफगार्ड्स बनानी पड़ेगी, उसमें कॉन्सेंसस बिल्डअप करना पड़ेगा, उसमें एक लोक जागृति में उसकी जिम्मेवारी सभी को लेना पड़ेगा।
हम्म।
मैं उसमें सबसे शिक्षा विभाग के दायित्वधारी के नाते सबसे ज़्यादा जिम्मेवार व्यक्ति हूँ, मैं उसकी दायित्व लेता हूँ।
जी। और पर्सनल कैपेसिटी में सर आप uh, क्योंकि अगर education minister pays attention to his physical and mental wellbeing तो आपके uh, जो अंडर uh, काम कर रहे हैं and the other members also in the team, उन पे भी uh, असर पड़ेगा। So how does the cabinet function like that? क्योंकि बाकी मंत्री कह रहे थे दैट, जैसे मैंने पीयूष जी का इंटरव्यू किया था, उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री तक पूछते हैं लोगों के बारे में कि are you keeping track of your health, तो आप क्या करते हैं?
देखिए, सामाजिक जीवन में ठीक रहने के लिए सभी की एक ज़रूरत की आयाम है और स्वाभाविक प्रधानमंत्री जी हमारे परिवार की मुखिया के नाते ये उनका प्रश्न पूछना, वो अपने दायित्व मानते हैं, वो अपना दायित्व मानते हैं, इसलिए वो पूछते हैं, सबको अच्छा लगता है, सब लोग कोशिश करते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसके अलावा देखिए, ये ये इस विषय को देखो, इसको ऐसे मत जोड़ो चीज़ों को।
ये fit India, all this is part of that. Hmm.
मेरे को जैसे मैं मेरे कुछ एक दिनचर्या है उसको मेरे को करना पड़ेगा। ये मेरे को खुद को मानसिक और शारीरिक रूप में ठीक रखने के लिए मेरे को ही करना पड़ेगा।
हम्म।
ये सिर्फ कोई FIT India में आएगा।
हम्म।
FIT India तो एक जन आंदोलन है, कार्यक्रम है, सबको उसमें से लगनी चाहिए।
जी। हम्म।
लेकिन हम खुद कोशिश करते हैं, ये तपस्या है। जिसे आज मेरा व्यायाम नहीं हो पाया, नहीं हो पाया,
हम्म।
ये सारा विषय को रोज रोज उसको याद करके प्रैक्टिस करना, practice practice makes man perfect, उसकी कोई शॉर्टकट नहीं है, रोज उसको करना पड़ेगा।
सर, अब मैं उड़ीसा politics के बारे में आ, बात करती हूँ। आप you are a second generation political leader, आपके पिताजी वाजपेयी जी के कैबिनेट में थे। At what point of time did you feel that politics is the way to go, और क्यों आए politics में आप?
<laughs> देखिए, मैं बचपन से ही आ, सामाजिक जीवन में हूँ। <laughs> जब मैं कॉलेज आया,
हम्म।
मैं ग्यारहवीं में आया, तब से मैं ABVP के एक्टिविस्ट हूँ।
हम्म। हम्म।
तब से मैं ये काम करते आया हूँ।
हम्म।
ये बात सही है, मेरे पिताजी भी अटल जी की सरकार में आ, काम कर रहे थे, रा, राजनीति में भी थे, लेकिन वो भी सक्रिय राजनीति में नहीं है।
हम्म। हम्म।
और मैं अभी लंबे समय हो गया मैं भी उस काम पे हूँ। मैं 83 में कॉलेज आया, प्लस टू पढ़ने आया, और 83 और से 2023 हिसाब करें तो मैं भी बचपन से इस काम को करते आया हूँ।
हम्म। हम्म। लेकिन you you burst into the scene in 2014 कि ये प्रधानमंत्री के उज्ज्वला मैन है, he is the Ujjwala person, वो एक आपके साथ एक जुड़ गया दैट उज्ज्वला योजना, uh, तो उसके बारे में कुछ बताएंगे?
देखिए, जब मैं आपको एक बात को याद दिलाना चाहूँगा, चुनाव के पहले चौदह के पहले जब तेरह में प्रधानमंत्री जी देश की विभिन्न हिस्से में जाते थे, एक बात कहते थे कि हमें लड़ना किससे है, हमें इस देश की गरीबी से ही लड़ना है, देश की ज़िंदगी को बदलना ही है, देश की ज़िंदगी, आम लोगों की ज़िंदगी में खुशहाली लाना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए उन्होंने एक शब्द कहा था, सबका साथ, सबका विकास, सबका विकास विश्वास, सबके लिए प्रयास करना। ये उन्होंने एक philosophy दिया था। और जब वो पहले दिन चुन के आए और एनडीए ने उनको अपना नेता चयन किया सेंट्रल हॉल में, उनका पहला भाषण में क्या था कि मेरे सरकार देश की गरीबों के लिए, देश की महिलाओं के लिए, देश की युवाओं के लिए, देश के वंचित वर्गों के लिए समर्पित है, दलितों के लिए समर्पित है, जनजाति के लिए समर्पित है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सिर्फ एक स्लोगान नहीं था हम लोगों के लिए, ये एक शब्द नहीं था, ये एक मंत्र था, एक philosophy था, एक पाथवे था।
हम्म।
सभी विभागों ने जब अपना अपना काम शुरू किया कमिटमेंट के हिसाब से, गरीब कल्याण करना है, कल्याणकारी राज्य खड़ा करना है, ये प्रधानमंत्री जी का philosophy है, देश उसी पे उनको भरोसा किया है।
हम्म।
सभी विभाग ने अपने अपने कामों में जुटे। तो मेरे को जो दायित्व मिला था उसमें हमको अचानक समीक्षा करते हुए ध्यान में आया कि तो देश की एक बहुत बड़ा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम संभालने वाला, पीडीएस संभालने वाला विभाग है एलपीजी डिपार्टमेंट। हम देश में तब जेन्युइन कस्टमर तेरह चौदह करोड़ थे, लेकिन उनमें से घोस्ट कंज्यूमर भी लगभग तीन करोड़ थे।
घोस्ट मतलब?
यानी नियम है कि एक घर में एक कनेक्शन जाएगा, लेकिन घर में एक घर में जाएगा, ये व्यवस्था था।
हाँ, गैस कनेक्शन, एक कनेक्शन एक घर में। हाँ हाँ।
लेकिन लोगों ने गैस सब्सिडी उसमें रहने के कारण लोगों ने अपने दूसरे तीसरे नामों में उन्होंने एक हाउस होल्ड के नाम पे तीन चार कनेक्शन भी रखे थे कुछ लोग,
हम्म। और वो उसको फिर बेच रहे थे, क्या कर रहे थे उसका?
फिर उसको मार्केट में बेच रहे थे।
बेच, ओके, हाँ।
इसके कारण सरकार की काफ़ी नुकसान होती थी।
हम्म, पिलफरेज हो गया फिर ना।
तो शुरुआत में प्रधानमंत्री जी एक दायित्व दिए हम लोगों को, इसको टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ दो।
हाँ। हाँ।
एक कंज्यूमर नंबर है आपका एलपीजी का, एक उसकी बैंक अकाउंट होगा और उसको पूछ के उसकी स्वेच्छा से आधार का नंबर जोड़ दो।
हाँ। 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 हाँ।
स्मिता जी, तीन करोड़ घोस्ट कंज्यूमर
ओके।
निकल गए। फिर प्रधानमंत्री जी ने देश को अपील किया, जो लोग सब्सिडी नहीं लेना चाहिए वो लोग नहीं ले, गिव इट अप करो।
हम्म। वो हाँ, गिव अप। हम्म।
एक करोड़ से ज़्यादा लोग गिव इट अप किए।
हम्म।
तो फिर जो बचत हुई उसमें योजना बनी और अपने मेन बजट से भी पैसा आया कि जिनके घर में भारत में पाँच लाख महिलाओं के प्रति वर्ष जीवन जिंदगी समाप्त होती थी डोमेस्टिक पोल्यूशन के कारण, उपले, लकड़ी, किरोसिन ऑयल, अन्य प्रदूषणकारी कुकिंग फ्यूल के कारण पता नहीं चलता था, खाना तो बनाना ही रोज, कितने समय जाता था कुकिंग मटेरियल को जुगाड़ करने में, बारिशों में अलग कष्ट, प्रदूषण, समय, इसको ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री जी की खुद की गरीबी जिंदगी जीने के कारण उनका एक अनुभव था।
हम्म। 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 हम्म।
उन्होंने कहा कि इन माओं के बारे में चिंता करो। उसी में से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की कल्पना हुई, नीति बनी, बजट की एलोकेशन आई, क्रियान्वयन हमने किया।
हम्म।
हमने तो गिलहरी के काम किया।